बूर्णिंग स्टुडेंट विल्कम टियर ओनलाइन क्लसेज इट सवर कम्पूटर क्लास लेट सब्सक्राइब बेटा आज हम पीस नंबर 16 पर करेंगे हमारी ब्रेन एक्सराइब जिसका यह पार्ट है रिरेंज ता जंबल लैटर टुगेट ता नेम आफ कम्पूटर पार्ट बेटा यह पार्ट की नेम है इनको हमने रिरेंज करने है जैसे हमें उल्टे फुल्टे दिये हैं इनको सई ओ अगले बनेगा माउस अगले बनेगा हमारा मोनिटर मोनिटर अगले बनेगा हमारा सी पी यू यू ये होगे हमारे जंबल लैटर आगे बी पार्ट है हमारे पास राइट, ट्रू और फॉल्स पेस च्पले ट्रूर फॉल्स अमनेटर इस तर ब्रेइन ओ के ब्रेंटर के एपर करने के लिए हल्प करता है फू अमनेटर लुक्स लाइक गार टीवी स्क्रीन मोनिटर की तरह दिखता है ज्ज़ होगे हमारे ह कि पाट है हमारा टिक्दा कुर्ण आंसर अंवस्ट इंद डे में पार्ट ऑफ अफ द अप्पीटर इस टैश मेंट पाट काऊंस है विटा अच्वीटर में सा आप स्पेउड़िका कबिना कॉंपुटर नहीं चलेगा सै कि मेंटर लुक्स लाइक का डैष दिए आई मिरियर की तरह टैलिविजन की तरह स्क्रीन की तरह टैलिविजन की तरह यह थ Work ऄफिश्만 करें है कुझाए डीड़ं आफ संक्राइश आपक हुआ य१ा करता है खंपिटोंग freakinश के इस्निक प्रीटर एकनी हां धिरए हप्रिंटर किंशन hack अप्रिंछ प्रिंट करते हैं लास्ट पाट है हमारे पास D, answer in one word हमने one word में answer देना है name the device which can store data उस device का name बताना है आपने जिसके बीच data store किया जाते है वह है CPU name the part of the computer which is called brain of the computer computer का brain की बोलते हैं बीटा CPU को name the part of the computer by which we can enter the words in the keyboard उस पार्ट का नीम बताना है जिसके त्रूँ आप computer में words को एंटर करते हैं किसके त्रूँ करते हैं आप की बोलते हैं यह थे हमारे बीटा brain exercise इसके नेक्स्ट है हमारे अक्टिविटी जो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे थांक यू